हेलो एंड नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ कि सीताफल के बेल और पत्तों की सब्ज़ी किस तरीके से बनाई जाती है, वो भी इंडक्शन Cooktop पर। यहाँ पे मैंने सीताफल के बेल के आगे के हिस्से के तोड़ लिए हैं, यानी कि जो कोमल वाला हिस्सा होता है, और कुछ कोमल से पत्ते तोड़ लिए हैं। अब इस सीताफल की बेल से हमें रेसे निकालने हैं, इनको छील देना है, जैसे कि हम बीन्स और दूसरी जो फलियाँ होती हैं उनसे रेसे निकालते हैं, उसी तरीके से इस बेल से भी रेसे निकलते हैं। तो जो कोमल कोमल पत्ते होते हैं, बहुत छोटे साइज़ के होते हैं, उनसे तो रेसे नहीं निकालने होते हैं, बस बेल से निकाल लीजिए। लेकिन जो थोड़े से बड़े साइज़ के पत्ते होते हैं उन पे से हमको रेसे निकालने होते हैं। तो इसी तरीके से हम बेल और उसके पत्तों के रेशों को अच्छे से छील करके निकाल लेंगे। देख लो, अभी मैंने थोड़े से छील रखे हैं तो उतने में ही इतने रेसे निकल गए हैं। अगर इन रेसों को हम नहीं निकालेंगे तो जब सब्जी खाएँगे तो ये रेसे उस वक्त मुँह में लगते हैं। रेसे निकालने के बाद इन पत्तों को अच्छे से धो के निखरने के लिए रख दूँगी और जब ये अच्छे से निखर जाएँगे उसके बाद मैं इनको बारीक बारीक काट लूँगी। यहाँ पे सबसे पहले मैंने इंडक्शन Cooktop पे रखी है कढ़ाई। उसके बाद इंडक्शन की पावर ऑन की है और पावर ऑन करने के बाद सबसे कम टेम्परेचर किया है। इसमें सबसे कम टेम्परेचर 80 है तो मैंने 80 कर दिया, क्योंकि हरी सब्जियाँ कम टेम्परेचर पे ज़्यादा अच्छी बनती हैं। और उसके बाद हरी सब्जियों के लिए सरसों ऑयल ही यूज किया जाता है मोस्टली, तो यहाँ पे मैंने सरसों ऑयल रख दिया गर्म करने के लिए। यहाँ पे ले ली है मैंने चार लाल तीखी मिर्च जिन्हें मैंने तोड़ लिया है। सात से आठ कलियाँ काट ली है मैंने लहसुन की। दो प्याज ले लिए हैं जिन्हें मैंने लंबाई में काट लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो सबसे पहले डाल दिया मैंने कटा हुआ लहसुन, उसके बाद डाल दी मैंने तोड़ी हुई लाल तीखी मिर्च। अब इसको थोड़ी देर चलाऊँगी, जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा लहसुन तब तक मिर्च भी अच्छे से भुन जाएगी इसमें, और डाल दूँगी फिर मैं इसमें कटा हुआ प्याज।
अभी मम्मी इसमें डालने वाली हैं प्याज, आप देख सकते हैं।
मिर्च अच्छे से भुन चुकी है, लहसुन भी गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो अब इसमें मैंने प्याज डाल दिया है।
और ये मम्मी इसमें काट दिया है लहसुन, और ये अच्छे से भुना हुआ प्याज है।
प्याज को ऑयल में बहुत देर तक नहीं भूनूँगी, बस इसका कलर चेंज हो जाए, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए, उतनी देर ही इसको चलाऊँगी। यहाँ पे हमें टेम्परेचर का बहुत ध्यान देना है। अगर हम 80 टेम्परेचर में करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा प्याज को भुनने में, तो इसलिए टेम्परेचर को 160 कर दिया है मैंने।
प्याज हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है तो अब डाल दूँगी मैं इसमें कटी हुई हरी सब्ज़ी। एक बार में ही सारी हरी सब्ज़ी नहीं आ पा रही है, इसलिए अभी मैंने टेम्परेचर 160 ही रखा है। इस हरी सब्ज़ी को थोड़ी देर इस कढ़ाई में चला लूँगी, जिससे कि ये थोड़ा बैठ जाएगी, यानी कि कम हो जाएगी। और फिर उसके बाद इस थाली में जितनी भी कटी हुई सब्ज़ी है, उसको कढ़ाई में डाल दूँगी, यानी कि इसी कढ़ाई में ये सारी सब्ज़ी आ जाएगी। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी। नमक को अच्छे से मिक्स करने के लिए मैंने सब्ज़ी को चमचे से अच्छे से चला लिया है। बस इसमें और कोई भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। ये वाली हरी सब्ज़ी जो सीताफल के पत्तों की होती है ना, ऐसे ही बहुत टेस्टी होती है। और अब इसमें लगा लूँगी मैं ढक्कन। और बीच बीच में इस सब्ज़ी को हमें चलाते भी रहना है, यानी कि पलटते भी रहना है। ध्यान रहे कि सीताफल के पत्ते बिल्कुल पानी ना के बराबर छोड़ते हैं अकॉर्डिंग पालक सरसों। तो इसमें टेम्प जितने कम टेम्परेचर में बनाएँगे सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बनेगी। 160 का टेम्परेचर भी इसके लिए ज़्यादा हो जाता है। तो बस यहाँ पे हरी सब्ज़ी बन करके हो गई है तैयार। तो फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का वीडियो। वीडियो को करूँगी यहीं पे ख़त्म। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब। बेल आइकन आप ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक के लिए bye bye and take care all of you.